देश विदेश की सच्ची खबर सच के साथ आप देख रहे हैं नैशनल इंडिया नियूज उत्तर पर्शिम जिले में कारेकरताओं की नियुक्ति के लिए बैठक हुई जिसमें कई भारती जन्तपार्टी के कारेकरता हुए मौजूद बैठक के दोरान मुखे अतिती रहे देवेंद्र सोलंकी ओबीसी मोर्चा जिला ध्यक्ष आशीष ठाकरान एवंवशिष उपाध्यक्ष रमेश चौदरी भी बैठक में मौजूद थे सब्सक्राइब कर दोरान मौजूद रखा गया इसका मेल उतेश है क्या था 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 हमारी जो ओबीसी मोर्चा की न्युक्ति आउनी थी वो असिस्थागरान जी तो इस दिले के अध्यक्ष से ओबीसी मोर्चा के उनने अपनी टीम को गोशित किया है और मैं अपने सभी जो नव नियुक्त पदादिकार उनको अर्थे की कहरें इसे बदाई रहे तो और सुब काम नहीं देता है कि वो अच्छा काम करें पार्टी का विस्तार करने में एक एहम कड़ी क्योंकि यह वो लोग है जिन्होंने पार्टी को सीचा है और आगे बढ़ा है उनसे आज भी और आगे भी अपेक्षा रहेगी कि आप इसी परकार जो काम करें जो आगे भी करते हैं जैसा कि आपने अभी 13,000 करोड के बारे में बोला है इसके लिए आप और क्या कदम उठाएंगे लेके कल पूरी दिल्ली के अंदर भारते जन्ता पार्टी ने लिया है कि हमारे 30 पारसत पिछले 10 दिन से मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल जी के घर के सामने बैठे हैं कि मुख्यमंत्री जी बाहर निकल कर हमारी बातों का जवाब दे और हमारे 13,000 क्रोड रोपे दि हम पांच बजे तक अलग-अलग मंडलों के वार्डों के अंदर उपास का कारीकर्म रहेगा सुबह 10 बजे से 5 बजे हमारे कारी करता और चैत्रीय लोग और जो स्थानिय निमासी उनको मिला कर हम सब बैठने वाले कि अपनी आवाज उन तक पोचा हैं और हमारे सभी विदान सवामें वह वर्मित करने के लिए दिन का विशेश सतर बुला रहे हैं जबकि निर्यादार बातों को वह जूट बोलने में माहिन है जूट बोल बोलकर सत्ता के अंदर रहते हैं उनको बे नकाव करने अकाम भारतिय जनता पार्टी करेगी या तो उन्होंने तेरह दिन काम कररें तो ँनके घर का गुजाराब रहराब कारें से से लाट तरह होता है और ईफ्शा वह पैसा मांगए ना कोई उन से खेरात बंग है था का उसलों जिलाउत्तर पश्यमी बाजबा, OBC मोर्चा जिलाद देख्षा इस प्रोग्राम में आज आपका मेन उदेश है क्या रहा है ये कारेकरम अभी हमारा जिले का संक्तन नया नया बना है तो ये हमारे मेरी टीम के OBC मोर्चा की टीम के नए प्यदादिकारी है आज इनके अधिगारी गोश्णा जिलाद देख्ष देवंदर सोलंकी जी ने की है कारेकरताओ को कोई संदेश देना चाहेंगे? कारेकरताओ के लिए यही संदेश है जी, देर साल बाद चुनाव है चुनाव तो बाद में देखेंगे उससे पहले तो यह हमारे जो निगम के लोगों की परिशानी जो देख्जी ने भी बताया कि चार-चार महीने से तनखा नहीं आ रही है और उनकों जीवन यापन में बहुत परिशानी आ रही है पहले तो हमें जंग लड़नी है केजरीवाल से कि जो निगम का तीराजार करोड का जो बखाया है वो वापस दे निगम के करमचारियों की समय से तनखा मिले और उनके परिवार एक मुफलसी का जीवन छोड़के समय से तनखा मिलेगी तो अच्छे से तहीं नहीं अब भी हमारा लक्षा यह है आपको यहां पर क्या पद मिला है आपको यहां पर क्या पद मिला है और देवंदर भाई अजी झा छागरान जी ने मुझे दूबारा उपद का पद दिया गया है और मैं आगे इस पद को बेखुली बादीश निभाओंगा और आशा करता हूं जितना हो आगे बड़े चड़के अपना काम हर प्रोग्राम में भाग लिए जी हुआ आप आप हुआ